Hello friends, welcome to my channel Shyna Goyal. Friends, आपकी रिक्वेस्ट को देखते हुए मैंने ये जो नोट्स के फॉर्म में लेक्चर्स हैं ये अपलोड किए हैं सो that ये आपको हेल्प कर पाएँ इस लॉकडाउन के टाइम में जहां आपका स्टडी का बहुत लॉस हो रहा है, आप लेक्चर्स या स्कूल्स वगैरह अटेंड अपने कॉलेज नहीं कर पा रहे, तो ये आपकी बहुत हेल्प करेंगे नोट्स प्रिपेयर करने के लिए भी और अपने सब्जेक्ट को प्रिपेयर करने के लिए भी। सो, आज का हमारा जो टॉपिक है that is methods of teaching. देखिए, ये आप बीएड के जो भी आपके सब्जेक्ट्स हों सभी बच्चों ने ये टॉपिक बिल्कुल करना है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, इससे पहले कि हम ये टॉपिक स्टार्ट करें फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब करें एंड क्लिक करें BELL ICON पर, ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक इमीडिएट पहुँच जाए। देखिए, METHODS OF TEACHING दो वर्ड से बन के मिला है, first is methods, then is teaching, यानी कि मोड और way of teaching. Method means a way of communication between teacher and the taught, यानी कि टीचर और स्टूडेंट्स के बीच में जो कम्युनिकेशन होता है, टीचर बच्चों को कैसे पढ़ाते हैं, किस तरह से पढ़ाते हैं, उसी को हम बोलते हैं METHODS OF TEACHING। तो इसके साथ ही ये एक प्रॉपर डेफिनेशन भी यहाँ पे दी हुई है, रेगुलर वेज और orderly procedure employed by the teacher in guiding the pupils in order to accomplish the objectives of learning situations. तो हम वन बाय वन जो METHODS हैं ये डिस्कस करेंगे शॉर्ट में। The first one is lecture method. इसको हम टेलिंग मेथड भी बोलते हैं, जो जनरली क्लासरूम्स में सबसे ज़्यादा यही मेथड यूज़ होता है। Teaching a lesson in the form of speech और टॉक। जैसे ही टीचर क्लास में आते हैं तो टीचर ही इसमें ज़्यादा एक्टिव होते हैं, स्टूडेंट सिर्फ बैठ के सुनने का काम करते हैं। टीचर्स बोलते रहते हैं, बच्चों को एक्सप्लेन करते हैं, बिल्कुल जैसे अभी मैं इस वीडियो में आपको बता रही हूँ। ये एक lecture method ही है because आप सिर्फ यहाँ पे सुन रहे हैं, आप कुछ बोल नहीं सकते। तो मैं आपको जो भी टॉपिक है ये सब कुछ एक्सप्लेन कर रही हूँ और आप सिर्फ एज अ लिसनर काम कर रहे हैं। तो I am acting here as a teacher and you are acting as a student. ये प्रॉपर एक lecture method की लाइव एग्जाम्पल चल रही है। तो इसके MERITS क्या होते हैं? ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हम थोड़े टाइम में दे सकते हैं, क्योंकि अगर बच्चे बार बार क्वेश्चनिंग करेंगे तो टॉपिक में इंटरप्शन होती है, ठीक है। तो फटाफट सारी बातें कम टाइम में ज़्यादा बच्चों को हम समझा सकते हैं थ्रू lecture method. Then इसके DEMERITS क्या हैं कि सबसे ज़्यादा जो वर्कलोड है वो टीचर्स पे होता है, क्योंकि उसी ने सब मैटर प्रिपेयर करना है और उसे अच्छे से एक्सप्लेन करना है। इन केस अगर वो डिस्कस कर पाते हैं स्टूडेंट्स के साथ तो स्टूडेंट्स के भी व्यूज़ आते, लेकिन वो यहाँ पे पॉसिबल नहीं है lecture method में। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या होते हैं, पैसिव लिसनर्स। एंड अक्सर हमने देखा है क्लास में जब lecture method, method से टीचिंग होती है तो बच्चे अक्सर सो भी रहे होते हैं क्लास में। इतना वैसे मुझे बहुत बोरिंग मेथड लगता है ये lecture method.
तो इसमें जो मेन एक और पॉइंट है, इंडिविजुअल डिफरेंस इग्नोर होता है। देखिए क्लास में इतने सारे बच्चे बैठे होते हैं, हर एक की सुनने की समझने की कैपेसिटी खुद की होती है, ठीक है। तो टीचर अपनी स्पीड से बोलते हैं, समझा समझाते हैं बच्चों को। जो तो इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं वो एकदम से जो भी टीचर समझा रहे हैं वो अच्छे से समझ लेते हैं, लेकिन जो वीक स्टूडेंट्स होते हैं, ठीक है, उनको समझ में नहीं आता या फिर वो थोड़ा पीछे भी रह सकते हैं। Now next is the demonstration method. अब देखिए हम कंप्यूटर सब्जेक्ट के बारे में बात कर रहे हैं, तो कंप्यूटर एक टोटली प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। तो इसके रिलेटेड जो थ्योरी है, पहले थोड़ी बहुत थ्योरी बतानी ज़रूरी है, लेकिन जब तक प्रैक्टिकली आप इसको परफॉर्म करके नहीं देखेंगे या टीचर आपको इसके रिलेटेड कुछ प्रैक्टिकली नहीं दिखाएंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक एग्जांपल ली हुई है, जैसे टॉपिक है computer parts, parts of computer का टॉपिक टीचर बच्चों को पढ़ा रहे हैं, तो इसके बजाय कि वो बातों में बताएं, उनको बोलकर बताएं, बेटर है कि वो कोई डेमो दे, कोई चार्ट के थ्रू जो डायग्राम्स बनी होती हैं उसके थ्रू वो बच्चों को शो करें, तो उससे जो है कंसेप्ट की ज़्यादा क्लैरिटी होती है। इसी को हम बोलते हैं DemonstrationMethod. तो इसके बेसिकली जो स्टेप्स हैं वो ये हैं, six steps of demonstration method. First is planning and preparation. ये देखिए लेसन प्लान के अंदर भी आता है कि सबसे पहले टीचर को ये प्लान करना पड़ता है कि वो जो डेमो डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हैं बच्चों के सामने, उनके पास वो मटेरियल होना चाहिए सारा कुछ। Then introduction of the lesson, this is clear to you. फिर एक्चुअल टीचिंग जो होती है, then पढ़ाते पढ़ाते बीच में ही अपने जो टीचिंग एड्स है, मैंने अभी बात की चार्ट्स की, मॉडल्स की, तो वो शो कर सकते हैं बच्चों को। Then finally होती है इवैल्यूएशन, यानी कि बच्चों से क्वेश्चनिंग करना ताकि टीचर्स जान सकें कि बच्चों को कितना समझ में आया जितना अभी तक वो पढ़ा चुके हैं। नेक्स्ट इसकी है MERITS, यानी कि इसके बेनिफिट्स क्या है, डीपर अंडरस्टैंडिंग, डिसिप्लिन, क्योंकि देखिए जो चीज़ देखकर बच्चे सीखते हैं उसमें बच्चों का इंटरेस्ट ज़्यादा डेवलप होता है, तो नेचुरली बच्चे डिसिप्लिन मेंटेन करके रखते हैं क्लास में, डिस्टर्बेंस ज़्यादा नहीं होती और स्टूडेंट्स की एक्टिव पार्टिसिपेशन भी होती है, इंटरेस्ट भी होता है। एंड ये चाइल्ड सेंटर्ड अप्रोच है because ये बच्चों को देखते हुए ये अप्रोच बनाई गई है ताकि उनको अच्छे से जो टॉपिक है वो समझ में आए। तो इसके DEMERITS क्या होते हैं, कॉस्टली मेथड। हर एक टॉपिक के लिए हम अगर डेमोन्स्ट्रेशन देना चाहते हैं तो सिर्फ चार्ट या मॉडल से काम नहीं बनता, और भी बहुत कुछ अवेलेबल मटेरियल करवाना पड़ता है, तो वो एक कॉस्टली चीज़ हो जाती है। Then time consuming, burden the students, क्योंकि हर एक स्टूडेंट की समझने की सुनने की कैपेसिटी वही डिफरेंट होती है, तो इसमें लैक ऑफ प्यूपिल एक्टिविटी भी होती है, क्योंकि सारी चीज़ टीचर ही बनाकर लेके आते हैं, तो बच्चों को सिर्फ ध्यान से देखना होता है, सुनना होता है।
Now next is the ProblemSolvingMethod. जैसे कि इसका नाम बता रहा है, in this students are not told the solution of the problem but they are taught and trained in art and science of solving various problems themselves. यानी कि ProblemSolvingMethod में क्या होता है कि उनके सामने एक्चुअल जो प्रॉब्लम्स आती हैं, टीचर उनको प्रिपेयर करते हैं कि आपने अभी आपको एक हम टास्क देंगे, उसके रिगार्डिंग कुछ गाइडेंस टीचर्स दे देते हैं, तो जो एक्चुअल टास्क है उसका सोल्यूशन वो नहीं बताते, उसका सोल्यूशन बच्चों को खुद फाइंड आउट करना होता है। तो ये होता है ProblemSolvingMethod. इसके जो स्टेजेस हैं या स्टेप्स हैं ये क्या है? आइडेंटिफिकेशन ऑफ द प्रॉब्लम। सबसे पहले प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना कि एक्चुअली हम कहते हैं ना कि अगर हमें क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया तो समझ लिया आधा तो हमने वो सॉल्व कर ही दिया। तो वही है आइडेंटिफिकेशन ऑफ द प्रॉब्लम कि जो प्रॉब्लम है उसको सबसे पहले अच्छे से समझना। Then analysis of problem and gathering related information. तो जब हमने प्रॉब्लम को समझ लिया है तो अब ये भी देख लें कि वो सॉल्व कैसे होगी, कहाँ से उसके रिलेटेड हमें इंफॉर्मेशन मिलेगी, कौन सा फॉर्मूला लगाना है, कौन सी हमने जैसे कंप्यूटर में होते हैं लूप्स होते हैं, ठीक है, इफ देन एल्स स्टेटमेंट्स होती हैं, कौन सी चीज़ से हमारा जो क्वेश्चन है वो सॉल्व होगा। Next is selection of one और मोर हाइपोथेसिस। अब किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बहुत सारे वेज होते हैं, तो आप कौन सा वे चूज़ करेंगे, फिर उसको टेस्ट करेंगे अपने प्रॉब्लम के साथ कि क्या ये वे इस पे अप्लाई होगा या नहीं होगा। Then finally coming at the conclusion to solve the problem. अब इसकी इम्पोर्टेंस कह लो, MERITS कह लो या फिर यूटिलिटी, ये तीनों एक ही बात है। तो इसकी क्या है, ये increases child's ability to think, develop knowledge etcetera. अब देखिए ये जो है इसमें ज़्यादा काम स्टूडेंट्स का हो रहा है, टीचर सिर्फ एक एज अ गाइडर यहाँ पे काम कर रहे हैं। तो बेसिकली जो काम है सारा स्टूडेंट्स को खुद करना है, तो उनकी जो थिंकिंग कैपेसिटी है, नॉलेज है, वो भी इंक्रीज होती है, सेल्फ कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है, ठीक है, उनका जो थिंकिंग लेवल है वो बढ़ता है, and learning becomes more interesting. क्योंकि देखिए जो बच्चे खुद करते हैं, करके सीखते हैं, तो वो ना तो कभी भूलते हैं उसको, और वो इंटरेस्ट भी डेवलप होता है, खुद को मोटिवेशन भी मिलती है कि yes I can do this work. तो इसके DEMERITS क्या होते हैं, हर एक जगह पे ये हम मेथड जो है अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि बहुत से कंसेप्ट्स थ्योरेटिकल होते हैं जिसको प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक बिल्कुल भी जहाँ पे काम नहीं कर सकती है, तो वहाँ पे ये मेथड क्या है अप्लाई नहीं होता। Next is not suitable for lower classes. देखिए जो छोटे बच्चे हैं उनको कैसे आप प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक में इन्वॉल्व कर लेंगे, ठीक है, तो वहाँ पे आपको बेटर है lecture method, बच्चों को प्यार से खुद ही पढ़ाना पड़ता है छोटे क्लासेस के लिए। Lack of suitable books and talented staff, difficult to cover syllabus, syllabus cover करना भी मुश्किल हो जाता है क्योंकि टीचर्स ने तो अपनी स्पीड से बच्चों को करवा देना है, लेकिन जब बच्चे ProblemSolvingMethod में करते हैं तो उनका ध्यान नहीं होता कि भैया हमने सिलेबस भी तो कंप्लीट करना है, इतना टाइम अगर एक ही प्रॉब्लम में वेस्ट कर दिया तो सारा सिलेबस कैसे कंप्लीट होएगा। So this is the time consuming method also.
Now the next is project based method. तो प्रोजेक्ट बेस्ड मेथड के जो फाउंडर हैं ये है जॉन डेवे। देखिए ये कुछ पॉइंट्स होते हैं, जैसे फाउंडर हो गया या फिर जो टॉपिक है उसकी किसी भी ऑथर के रिलेटेड डेफिनेशंस लिखना है, ये बीएड में बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है एंड स्कोरिंग भी होता है। तो इसका बेसिकली जो प्रिंसिपल है that is based on doing. आप शायद जानते होंगे कि लर्निंग कैसे होती है, या तो देखकर, सुनकर, कर कर, ठीक है। Visual learning, auditory learning and kinesthetic learning. तो ये है हमारी काइनेस्थेटिक लर्निंग, यानी कि लर्निंग बाय डूइंग, जो हम खुद करके बच्चे सीखते हैं। प्रोजेक्ट्स आपको मिलते हैं, जैसे कंप्यूटर में प्रोजेक्ट्स मिलते हैं, टीचर्स प्रोजेक्ट असाइन कर देते हैं कि आपने ये वाला प्रोजेक्ट करना है या फिर वो वाला प्रोजेक्ट करना है, तो बच्चे खुद वो प्रोजेक्ट हैंडल आउट करते हैं, सारा स्टार्टिंग से लेके उसका एनालिसिस करना, उसकी designing, coding and then finally उसकी टेस्टिंग वगैरह सारा कंप्यूटर के अंदर आता है। ये प्रोजेक्ट्स होते हैं। तो इसमें टीचर का रोल क्या होता है, टीचर एज अ गाइड काम करते हैं, हेल्पर काम करते हैं, टीचर्स मोटिवेट भी करते हैं बच्चों को जगह जगह पे। They keep an eye on the students to check that they are going on the correct path, यानी कि टीचर्स बच्चों पे ध्यान भी रखते हैं कि कहीं वो गलत दिशा में तो नहीं जा रहे, कहीं सारा उनका टाइम ही वेस्ट हो जाए, गलत स्टेप्स लगा रहे हैं कंप्यूटर में, लूप्स गलत लगा रहे हैं एंड सो ऑन। तो इसके जो एग्जाम्पल्स हम जनरली लेते हैं, ड्राइंग मैप्स, ये एक प्रोजेक्ट है कि हमें किसी जगह का बता दिया कि ये आपने इसका मैप ड्रॉ करना है, ठीक है। कोई मॉडल्स बनाने, मॉडल्स बना के देखिए आप खुद अपने हैंड से मॉडल बनाएंगे तो जो प्रोजेक्ट ही है ये, इसकी एक बेटर एग्जाम्पल और अच्छे से समझ भी आएगा। तो इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, होल हार्टेड एक्टिविटी। देखिए अगर बच्चों का इंटरेस्ट ही नहीं है तो वो प्रोजेक्ट बना कैसे पाएंगे, तो ये नेचुरली एक होल हार्टेड एक्टिविटी होती है। Useful both inside and outside the school. Cooperative activity, अब कोऑपरेटिव कैसे हुई, तो पहले मैं इसकी टाइप्स आपको बता दूं। इसकी दो टाइप्स होती हैं, एक तो इंडिविजुअल प्रोजेक्ट, एक ग्रुप प्रोजेक्ट। तो इंडिविजुअल प्रोजेक्ट होता है इंडिविजुअल, हर एक हर एक बच्चे को एक एक प्रोजेक्ट असाइन कर देते हैं अलग अलग, ठीक है। लेकिन ग्रुप प्रोजेक्ट क्या होता है कि जैसे सपोज कोई प्रोजेक्ट बड़ा है तो एक बच्चे को हैंडल करना मुश्किल है, तो उसमें क्लास में से कुछ ग्रुप्स बना देते हैं कि ए ग्रुप ने, एक ग्रुप ने सपोज टेन स्टूडेंट्स हो तो उन्होंने एक प्रोजेक्ट करना है, तो ये होते हैं ग्रुप प्रोजेक्ट्स। तो कोऑपरेटिव एक्टिविटी ये नेचुरली हुई क्योंकि कोऑपरेशन से काम करना होगा। दस बच्चे एक ग्रुप में है तो सभी को अपना अपना जो पार्ट है वो प्रॉपर यूटिलाइज करना होगा, अपनी अपनी नॉलेज, अपने एक्सपीरियंस सब उसमें डालने होंगे ताकि प्रोजेक्ट जो उनका है प्रॉपर बन सके। Based on experience, this is a child centered approach. It develops logical power. जितना आप खुद से करेंगे, खुद से समझेंगे, उतनी ही आपकी लॉजिकल पावर जो है इंक्रीज होगी। ये इसकी है characteristics. Now comes to the principle. इसके प्रिंसिपल्स क्या हैं project method के? Principle of purpose, principle of freedom, principle of experiment. देखिए पर्पस कैसे हुआ, कोई भी प्रोजेक्ट करने का एक पर्पस होता है। सपोज हम मैथमेटिकल कोई एक सिंपल सम भी सॉल्व करते हैं तो उसका पर्पस क्या है कि हमें इसका सोल्यूशन चाहिए। तो प्रोजेक्ट भी वैसे ही है, प्रोजेक्ट में कोई आपको टास्क दी जाती है उसको कंप्लीट करना ही इसका पर्पस होता है। फ्रीडम, क्योंकि बच्चे अपने थॉट्स अपने वे से इस प्रोजेक्ट को हैंडल करते हैं। एक्सपेरिमेंट भी होता है क्योंकि वो कोई ना कोई न्यू टेक्निक यूज़ करते हैं। प्रिंसिपल ऑफ रियलिटी, एक्चुअली बच्चे ये चीज़ करते हैं, इसको प्रिंसिपल ऑफ रियलिटी बोलते हैं। प्रिंसिपल ऑफ यूटिलिटी, वही जो हम इंपॉर्टेंस डिस्कस कर चुके हैं इसकी। Then is principle of activity, ये एक्टिविटी बेस्ड है बिकॉज बच्चे खुद से इम्प्लीमेंट करते हैं, learning by doing. Then is principle of social development. Social development कैसे हुआ? क्योंकि ग्रुप प्रोजेक्ट में बच्चे इतने सारे एक साथ काम करते हैं तो सोशली उनको एक साथ वेल बिहेव, कॉपरेशन, ये सारी चीज़ें सीखते हैं। तो ये किसके अंदर आती हैं? सोशल डेवलपमेंट के अंदर। तो अब हम फाइनली डिस्कस करते हैं project method के जो स्टेप्स होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। So the first step is creating a situation, यानी कि टीचर्स एक ऐसी सिचुएशंस क्रिएट करते हैं जिसमें से बच्चे खुद सोच पाएँ कि उनको कैसा प्रोजेक्ट लेना है, ठीक है। तो this is creating a situation. Then selection and objective. तो टीचर्स बच्चों की हेल्प करते हैं जब बच्चे एक्चुअली जो प्रोजेक्ट है अपना वो दो तीन प्रोजेक्ट्स अपने चूज़ कर लेते हैं कि हम इनमें से कोई चूज़ करेंगे, तो टीचर उनकी हेल्प करते हैं कि आप इसके MERITS देखें, DEMERITS देखें और फिर अपने प्रोजेक्ट को चूज़ करें। Then comes the planning work. तो प्लानिंग प्रोजेक्ट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है बिकॉज प्लानिंग के बिना कोई चीज़ ही नहीं होती। तो प्लानिंग क्या है? It means a scheme for the completion of the project beforehand. अगर आपने पहले ही सारी प्लानिंग कर लेनी है कि कैसे हम प्रोजेक्ट हैंडल करेंगे, कौन कौन से टास्क करेगा। जैसे आपको पता है जो प्रोजेक्ट के स्टेप्स होते हैं design, development, analyse and evaluate. तो अगर जितने भी बच्चे हैं उनमें हम डिवाइड कर लेते हैं कि कौन सा बच्चा डिज़ाइनिंग में अच्छा है उसको वो टास्क दे दो, कौन सा डेवलपमेंट में अच्छा है उनको वो टास्क दे दो, तो ऐसे करके एक प्लानिंग बन जाती है। Then comes the execution. इसमें जो बच्चे हैं रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जैसे उन्होंने अपने अपने में बांट ली हैं कि कौन सा बच्चा कौन सी काम करेगा, तो वो एक्चुअली उसको एग्जीक्यूट करना स्टार्ट करते हैं कि प्रॉब्लम्स, प्रॉब्लम को देखते हैं, उसमें टास्क को डिवाइड कर लिया, सभी बच्चे अपना अपना जो काम है वो करना स्टार्ट कर देते हैं। Then is the evaluation. Evaluation कब होती है? जब हमारा काम कंप्लीट हो जाता है। तो इवैल्यूएशन में जब प्रोजेक्ट ख़त्म होता है तो टीचर और स्टूडेंट्स इकट्ठे मिलके बैठ के देखते हैं कि जो प्रोजेक्ट दिया था वो अच्छे से कंप्लीट हुआ है, उसमें कोई मिस्टेक्स तो नहीं है, कोई एरर्स आ रही हैं तो वो कैसे ख़त्म कर सकते हैं फ्यूचर में, ठीक है। Then is the recording. Recording क्या है? ये एक रिकॉर्ड करने, रिकॉर्ड रखने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
At this step all the activities concerned with the project work must be maintained with full details. तो एक रिटर्न में वर्क होता है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको छोटी सी बता देती हूँ, रिकॉर्डिंग में क्या लिखना है कि कौन से बच्चे ने कौन सा टास्क किया, ताकि टीचर्स को भी पता हो कि कौन सा बच्चा डिज़ाइनिंग में अच्छा है, कौन सा डेवलपमेंट में अच्छा है, तो उसी इंटरेस्ट को उनके एनहांस करते हैं, ठीक है, जो ड्यूटीज़ असाइन होती हैं। तो ये सारा कुछ क्या आता है रिकॉर्डिंग में। अब हम डिस्कस करेंगे इसके MERITS. It is a psychological method, yes, because it is activity centred and child centred approach. तो बच्चे को जो, बच्चों का साइकोलॉजिकल लेवल है वो भी इंक्रीज होता है एंड नेचुरली जो नॉलेज है उनकी बच्चे खुद करके सीखते हैं, तो ये परमानेंट नॉलेज भी बन सकती है। Then develop thinking power, respect for dignity of labour. जब हम खुद कोई काम करते हैं तभी उसकी वैल्यू का पता लगता है, वरना तो हम दूसरों को बोलते हैं ये भी कोई काम है, एक मिनट में हो जाएगा, लेकिन जब खुद करना पड़ता है तब पता लगता है कि कितनी लेबर लगती है काम करने में, कितने एफर्ट्स लगते हैं। Next, discourage rote memorisation. Rote मतलब रट्टेबाजी, यानी कि कुछ भी पढ़ लिया और याद कर लिया, इसको डिस्करेज करते हैं, क्योंकि पढ़ के सीखना अच्छा सीखना नहीं होता, लेकिन करके सीखना वो एक परमानेंट नॉलेज होती है। तो प्रैक्टिकल नॉलेज भी होती है एंड लर्निंग बाय डूइंग, ये भी पॉइंट एक्सप्लेन हो चुका है। Now we will move on to the DEMERITS. Time consuming है, नेचुरली प्रोजेक्ट कब कंप्लीट होगा, कितनी मिस्टेक्स होंगी, उसको कब इम्प्रूव होगा, तो ये टाइम कंज्यूमिंग है, इसीलिए सब सिलेबस का टाइम पे कंप्लीट होना भी पॉसिबल नहीं है। एक्सपेंसिव भी है, रिक्वायर्स हाईली एक्सपीरियंस टीचर, तो इतने जो प्रोजेक्ट्स बच्चे हैंडल कर रहे हैं उनकी जो एरर्स है, बच्चों की प्रॉब्लम्स आ रही हैं, उसको हैंडल करने की भी के लिए एक्सपीरियंस टीचर की ज़रूरत पड़ती है। Suitable for small groups only and neglects individual difference. तो अगर बच्चों का बच्चे ज़्यादा हो जाएंगे एक ग्रुप में तो उनको हैंडल करना भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इंडिविजुअल डिफरेंस वही बात आ गई कि बच्चे जो हैं इतने डाइवर्स होते हैं, कोई स्लो लर्नर्स होते हैं, कोई फास्ट लर्नर्स होते हैं, तो सभी के लिए ये मेथड जो है अप्लाई नहीं कर सकते। I hope ये जो टॉपिक है METHODS OF TEACHING का, ये आपको अच्छे से समझ आ गया है। एंड फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ SHARE भी करें ताकि वो भी अपनी जो एग्ज़ाम की प्रिपरेशन है वो कर पाएँ। तो आने वाली वीडियोस देखने के लिए, अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करने के लिए कीप वॉचिंग एंड येस, मुझे फीडबैक देना ना भूलें, COMMENT ज़रूर करें। Thank you.